हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। मैं आपके साइंस टीचर श्वेता मैम। बच्चों वीडियो क्लास में आज हम स्टडी करने जा रहे हैं बहुत ही interesting topic and this is rainbow. Rainbow यानी कि इंद्रधनुष। इंद्रधनुष आपने जरूर देखा होगा बारिश के बाद, है ना, ऐसे टाइम पर। देखो इंद्रधनुष टॉपिक स्टार्ट करते हैं और एक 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 स्टेप यहाँ पर देखते चलेंगे। सबसे जरूरी बात कि जो ये इंद्रधनुष होता है, जो rainbow होता है, ठीक है, देखो बो मतलब होता है धनुष और रेन मतलब हो गया, रेन से लिया गया है इंद्र, ठीक है, मतलब बारिश, ठीक है। और हम कहते हैं ना ऐसा कि इंद्र भगवान जो है वही बारिश करवाते हैं, इस वजह से ये टर्म को ले लिया गया है rainbow की। ये जो धनुष बना है ना आसमान में, स्काई में जो ये धनुष बना है ये इंद्र भगवान का है, ठीक है, तो इसलिए इसको नाम दिया गया है rainbow. और हिंदी में इसको देखिए हम क्या बोलेंगे, इंद्रधनुष। इंद्र भगवान का ये धनुष हमको दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये स्टार्टिंग सबसे पहली बात जरूरी है ये कि जो ये इंद्रधनुष हमको दिखाई देता है, rainbow दिखाई देता है, ये हमको बारिश के बाद ही दिखाई देता है। यानी कि फर्स्ट स्टेप इसमें ये होना चाहिए कि रेनिंग हो, है ना, बारिश होना चाहिए। ओके, तो पहला बारिश होगा। बारिश होगा तो उससे क्या फ़ायदा होगा? बारिश होने से फ़ायदा ये है कि इस एटमॉस्फेयर में बहुत सारे वाटर के ड्रॉपलेट्स आ जाएंगे। क्या आ जाएंगे? वाटर के ड्रॉपलेट्स आ जाएंगे, है ना। ये वाटर ड्रॉपलेट्स कहाँ से आए? तो ये वाटर ड्रॉपलेट्स का मतलब क्या होता है, पानी की छोटी छोटी बूंदें एटमॉस्फेयर में आ जाएंगी। अगर बारिश हुआ है तो मॉइस्चर बढ़ जाएगा, पानी, बारिश हुआ है ना तो एयर में पानी ज़्यादा आ जाएगा, पानी यहाँ पर बढ़ जाएगा तो छोटी छोटी वाटर के ड्रॉपलेट्स एटमॉस्फेयर में रहेंगे, हालांकि वो आपको दिखाई नहीं देंगे, बट एटमॉस्फेयर में वाटर ड्रॉपलेट्स आ जाते हैं। तो पहला हुआ रेनिंग, बारिश हुआ, बारिश होने से वाटर ड्रॉपलेट्स आ गए, ये फायदा हुआ। अब बारिश स्टॉप हो गया है, ठीक है ना, अब बारिश जो है रेनिंग स्टॉप हो गया है। तो स्टॉप रेनिंग, जब बारिश होना बंद हो गया और उसके बाद जब सन जो है वो अपीयर हो रहा है ना, धीरे धीरे हम देख रहे हैं कि सूरज जो, जो है वो बादलों से छुपा हुआ सूरज धीरे धीरे वो प्रकट हो रहे हैं, तो सन प्रकट हो रहे हैं और सन से सनलाइट आ रही है, ठीक है। तो अपीयरेंस ऑफ सन, अब धीरे धीरे बारिश बंद हो चुकी है, स्टॉप रेनिंग, बारिश बंद हो गया तो सन दिखाई देना शुरू हुए, ठीक है। सन आए तो अपने साथ लाइट भी लाएंगे और वो सनलाइट मतलब आ रहा है, और सनलाइट किधर से आ रहा है, अपोजिट डायरेक्शन से आ रहा है, ठीक है। मतलब देखिए आप इधर हैं और ये सामने आपके सामने स्काई है, आपको यहाँ इंद्रधनुष दिखाई दे रहा है, तो सन कहाँ है, सन वहाँ नहीं है, सन पीछे है, ठीक है। यानी कि उधर से रोशनी आएगी, है ना, सनलाइट उधर से आएगा तो rainbow इधर सामने बनेगा, ठीक है। तो इसलिए बोला गया है यहाँ पर कि सनलाइट कहाँ से आएगी, अपोजिट डायरेक्शन से। आप जिधर rainbow देख रहे हैं उधर सन नहीं है, सन उसके पीछे है। अगर आपको rainbow इधर दिखाई दे रहा है तो सन इधर है, ठीक है। अगर आपको rainbow इधर दिखाई दे रहा है तो सन इधर है, ठीक है। तो सनलाइट ऐसे आएगी तो सामने बनेगा rainbow, ठीक है। इतनी बात क्लियर हो गई। तो इतनी सारी चीज़ें हमने सीख लिया है। पहला आपसे पूछा जाएगा कि क्या बारिश ज़रूरी है? तो आप कहेंगे बिल्कुल ज़रूरी है, बारिश के बाद ही हमको rainbow दिखाई देगा। अब बारिश के बाद ही क्यों दिखाई देता है? क्योंकि बारिश होने के बाद एटमॉस्फेयर में बहुत सारे वाटर के ड्रॉपलेट्स आ जाते हैं, मतलब छोटे-छोटे पानी की बूंदें बहुत सारी रहती हैं जो हमको दिखाई नहीं देती हैं। तो ये पानी की बूंदों के एटमॉस्फेयर में आने के लिए बारिश का होना ज़रूरी था, तो इस वजह से बारिश के बाद ही वाटर ड्रॉपलेट्स आएंगे। और वाटर ड्रॉपलेट्स आने के बाद, बारिश के बाद जब हल्की जब धूप निकलती है ना, तभी rainbow दिखाई देगा। तो इसका मतलब वाटर ड्रॉपलेट्स के केवल रहने से हमको rainbow दिखाई नहीं देगा, बल्कि उसके बाद सनलाइट भी चाहिए। सनलाइट के लिए सन का आना जरूरी है कि बारिश बंद हो, धूप निकले और तब जाकर के rainbow बनेगा। तो ये सारी चीज़ें जरूरी हैं, है ना। इंद्र इंद्रधनुष यानी कि rainbow बनाने के लिए बारिश, बारिश होगा, बारिश का रुकना जरूरी है, बारिश के रुकने के बाद सनलाइट का आना जरूरी है, तब जाकर के इंद्रधनुष बनता है। अब कैसे, कैसे बना, अब हम आते हैं इस बात पे। देखिए अब यहाँ पर सन है, मुस्कुराते हुए सन, बारिश बंद हो चुकी है तो सन अपीयर हुए हैं, दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ से सनलाइट भी आ रही है, ठीक है। अब सनलाइट आ रही है और यहाँ ये पूरा हमारा एटमॉस्फेयर है, ठीक है, आसमान है पूरा हमारा, ये एटमॉस्फेयर है। एटमॉस्फेयर में बहुत सारी वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, ये जो ब्लू ब्लू कलर का मैंने दिखाया है ना, ये वाटर ड्रॉपलेट्स हैं, यानी कि पानी की बूंदें हैं। तो बच्चों यहाँ पर आपको दिख रहा है बहुत सारे ये वाटर ड्रॉपलेट्स, ओके। अब इसमें से एक वाटर ड्रॉपलेट को हम क्या करते हैं, जूम करके देखते हैं, बड़ा करके देखते हैं कि एक वाटर ड्रॉपलेट क्या कर रहा है। जो काम एक वाटर ड्रॉपलेट करेगा वही बहुत सारे मिलके करेंगे और तब जाकर के हमको इंद्रधनुष दिखाई देगा। एक वाटर ड्रॉपलेट अगर करता भी है ना ये काम, तो भी हमको दिखाई नहीं देगा, है ना। दिखाई तब देगा जब यूनिटी बनेगी, मतलब एक साथ बहुत सारे वाटर ड्रॉपलेट सेम इसी, इसी काम को अंजाम दे रहे होंगे, तब जाकर के हमको इंद्रधनुष दिखाई देगा, ठीक है। तो चलिए देखिए, अब इसमें से एक वाटर ड्रॉपलेट को मैंने लिया और इसको कर दिया जूम, ठीक है, इसको मैंने कर दिया बड़ा, बड़ा कर दिया। अब यहाँ से देखिए सनलाइट आ रहा है, है ना। इस सनलाइट को मैंने यहाँ से ले लिया। देखो सनलाइट यहाँ से आएगा, सनलाइट कहाँ से आ रहा है, बाहर से आ रहा है। यहाँ बाहर क्या है बच्चों, यहाँ है एयर, है ना। तो सनलाइट आ रहा है एयर से और प्रवेश कर रहा है कहाँ, इस वाटर ड्रॉपलेट के अंदर। वाटर ड्रॉपलेट मैं बोल ही रही हूँ, वाटर ड्रॉपलेट मीन्स कहाँ प्रवेश कर रहा है, तो ये प्रवेश कर रहा है वाटर के अंदर, है ना। वाटर ड्रॉपलेट में क्या भरा हुआ है, पानी की बूंदे हैं, तो अंदर भी तो पूरा पानी भरा हुआ है, खाली तो है नहीं, है ना। तो ये पानी की बूंदे हैं। अब देखिए, अब लाइट जो है ये एयर से प्रवेश कर रहा है वाटर में, है ना। तो एयर से जब वाटर में लाइट प्रवेश करता है, चूंकि हम ये बेसिक पढ़ रहे हैं इसलिए मैं आपको बहुत ज़्यादा डीप में नहीं पढ़ाऊंगी, सिंपल बता रही हूँ कि हमारा जो लाइट जिस रास्ते से होकर के जा रहा था, सीधे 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 अगर जा रहा है, तो जैसे ही इसको पानी मिलेगा, हवा से जैसे ही पानी मिलेगा, ये अपने रास्ते को क्या कर देगा, बेंड कर देगा, मोड़ देगा, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर रफ्तार बदलेगी, है ना, स्पीड चेंज होगी। एयर में लाइट की स्पीड कुछ और थी, ठीक है, और यहाँ आकर के लाइट की स्पीड हो गई कुछ और, है ना, पानी के अंदर आकर के लाइट की स्पीड कम हो गई। पहले लाइट जो है ना अपने फुल स्पीड से भागता हुआ आ रहा था, उसको क्या पता था कि उसको वाटर के अंदर जाना है, तो फुल भागता हुआ आ रहा था। तो स्पीड में आते आते जैसे यहाँ पर, यहाँ जैसे ये पानी के अंदर प्रवेश करता है ना, तो पहले इसको रोका जाता है कि स्पीड को कम करो तभी अंदर आ सकते हो, नहीं तो नहीं आ सकते, ठीक है। तो इसको यहाँ पर अपनी स्पीड कम करनी होती है और सडनली स्पीड कम होता है तो ये जो है ना बेंड कर जाता है, मतलब मुड़ जाता है। तो देखो पहला मुड़ा यहाँ पर, ठीक है, और यहाँ से मुड़ा, अब देखो आ रहा था सीधे सीधे, अगर सीधे गया होता तो कुछ यहाँ जाता है कि नहीं, अगर ये सीधे जाता तो कुछ ऐसे ऐसे करते हुए यहाँ तक जाता, लेकिन चूंकि यहाँ से मुड़ गया है तो मुड़ करके अब ये आया यहाँ, पानी के यहाँ पर आकर के ये टकराया, ठीक है ना। तो इस वाले सरफेस पर देखो यहाँ से ये बेंड किया और चलता आया चलता आया यहाँ आकर के टकरा रहा है। ओके, इतनी बात हो गई क्लियर। अब एक स्टेप, एक पड़ाव तो पार हो गया, दूसरे पड़ाव पर आ गया। अब दूसरे पड़ाव से यदि ये आ, ला, जो लाइट है, अब ऐसा भी हो सकता है कि ये पानी से वापस ये हवा में चला जाए, एयर में चला जाए, हो सकता है ना, बिल्कुल हो सकता है कि ये लाइट जो है ये यहाँ से चलता है चलता है और ये इस तरीके से निकल जाए, ठीक है। कहाँ निकल गया, वापस ये एयर में निकल गया, ऐसा हो सकता है और होता भी है, क्योंकि बार हमेशा क्या आपको rainbow दिखाई देता है, जब भी बारिश हो, बारिश के रुकने के बाद धूप निकलती है तो क्या आपको हमेशा ही इंद्रधनुष दिखाई देता है? नहीं, कभी कभी दिखाई देता है, हमेशा दिखाई नहीं देता। तो क्यों नहीं दिखाई देता? जब दिखाई नहीं दे रहा है ना, तो एक्चुअल में क्या हुआ कि टू के बाद और थ्री स्टेप, सेकेंड पड़ाव तो यहाँ था और उसके बाद ये वापस पानी से हवा में चला जाता, अपनी स्पीड रफ्तार पकड़ करके निकल गया, तो आपको rainbow दिखाई नहीं देगा, नो rainbow, है ना, rainbow तब बनेगा नहीं। ओके, rainbow बनने के लिए विशेष कंडीशंस अप्लाई हो जाते हैं, ऑटोमेटिक हो जाते हैं अचानक से, मतलब ऐसा नहीं कि सोच करके प्री प्लानिंग, कोई प्री प्लानिंग नहीं है, लाइट आई और कुछ ऐसा एक्चुअल में हुआ कि इस एंगल से यहाँ पर ये पड़ी कि ये इधर जाने के बजाय, है ना, देखो ये यहाँ से बाहर निकलने के बजाय ये इस तरीके से यहाँ पर मुड़ी है कि सेकेंड सेकेंड जो पड़ाव है, पहला यहाँ से यहाँ आई, अब यहाँ से ना ये इसको इधर की तरफ भेज दिया जाता है, ठीक है। यानी कि सेकेंड पड़ाव में क्या हुआ कि ये पानी से यहाँ सीधे नहीं गई, सीधे चली भी जाती है, जाती है सीधे सीधे चली जाएगी तो rainbow नहीं दिखेगा। लेकिन जब rainbow दिखा उस समय क्या हुआ था, उस समय हमने देखा कि लाइट उधर नहीं गया था, बल्कि यहाँ से ये सरफेस से इसको इधर की तरफ भेज दिया गया, देखो यहाँ पर, ठीक है ना। तो इस तरीके से भेजा गया था। जब rainbow बना तब की केवल कंडीशन को आप ध्यान रखिए कि rainbow बन रहा है, ओके है ना, पूरा फोकस rainbow पे क्या हो रहा है। तो उस समय हो रहा है ये कि लाइट यहाँ से आई तो पहले यहाँ से इसकी रफ्तार को कम किया गया तो लाइट सीधे सीधे आ रही थी, मुड़ करके गई, मुड़ करके गई, यहाँ पर जाकर के टकराई पानी की बूंदे बूंद के इस वाले सरफेस पर आकर के टकराई, उसके बाद यहाँ से टक्कर खा करके इसको इधर की तरफ भेज दिया गया। अब देखो यहाँ पर थ्री नंबर है ना, और यहाँ से बोला गया अब तुम बाहर जा सकती हो, है ना। तो उस लाइट को यहाँ से बाहर ना भेजने के बजाय यहाँ से बाहर भेजा गया कि अब तुम बाहर जा सकती हो। तो तीन नंबर पे क्या हुआ कि यहाँ से अब ये क्या है, पानी है, और पानी के बाद बाहर में आ गया तो मतलब कहाँ आ गया, हवा में आ गया। तो पानी से हवा में वापस लाइट आएगा तो क्या होगा, इसकी स्पीड वापस चेंज होगी। अब स्पीड क्या होगी, कम या ज़्यादा, ये चीज़ बस कम ज़्यादा ही ध्यान रखो आप लोग, और बाकी तो अब बड़े क्लासेस में आओगे तो ऑलरेडी पढ़ोगे, ठीक है। तो एयर में जब थी ना तो लाइट की स्पीड क्या थी, स्पीड यहाँ पर अगर मैं यहाँ पर स्पीड की बात करूँ तो यहाँ पर स्पीड ज़्यादा थी, ज़्यादा को मैं अप एरो से दिखा दूँ चलेगा, तो स्पीड यहाँ पर ज़्यादा थी। और पानी के अंदर आई तो स्पीड क्या हो गया, यहाँ पर स्पीड हो गया था कम, ठीक है। उसके बाद लाइट देखो पानी से पानी में ही आ रही है, ओके ना, पानी में आई और पानी से पानी में ही आई। अब पानी से वापस कहाँ जा रही है, हवा में जा रही है। तो अब वापस हवा में आएगी तो क्या होगा, यहाँ पर स्पीड कम था, वापस से यहाँ पर क्या होगा, स्पीड फिर से बढ़ जाएगा। तो स्पीड बढ़ेगा तो वापस से फिर क्या होगी, बेंडिंग होगी, यानी कि लाइट अपने रास्ते से वापस मुड़ेगा। देखो यहाँ से लाइट वापस मुड़ गया, ठीक है ना। जाना था देखो अगर इसको सीधे ले जाओ ना तो कुछ यूँ निकलता ही है यहाँ पर, लेकिन यहाँ पर नहीं निकला, थोड़ा सा मुड़ करके निकला है। बात आपको समझ में आई। तो देखो पहला यहाँ पर मुड़ा हुआ, उसके बाद दूसरा यहाँ से इधर भेज दिया गया। अब यहाँ से इसको वापस से यहाँ से जैसे इसने इसको अपने ही अंदर भेजा तो ये भी ऐसा कर सकता था कि इसको अपने ही अंदर भेज देता यहाँ पर, ठीक है, और पता पड़ता इसी में टक्कर ये खाता रहता है ना। तो ये यहाँ से इसको यहाँ भी भेज सकता था और भेजता है, बिल्कुल भेजता है। अगर ये यहाँ से इसको वापस यहाँ भेज दिया तो ये लाइट इधर से निकल जाएगी, तब भी rainbow नहीं बनेगा, है ना, नो rainbow. मैंने क्रॉस लगाया है कि तब भी इंद्रधनुष आपको दिखाई नहीं देगा। तो आपको सिर्फ उस कंडीशन को देखना है जब आपको इंद्रधनुष दिखाई दिया तो उस समय क्या हुआ था। उस समय ये तीन ही स्टेप हुए थे, चौथा, पांचवा या दो ही स्टेप नहीं हुए थे। पहला हुआ था यहाँ पर कि एंट्री मारा तब मुड़ा, दूसरा हुआ था यहाँ पर कि इसको बाहर नहीं जाने दिया गया, वापस भेज दिया गया, और तीसरा हुआ यहाँ पर कि अब इसको यहाँ से बाहर का रास्ता दिखा दिया गया तो लाइट यहाँ से बाहर निकल गया। अगर ऐसा ही होता है, ये तीन स्टेप्स अगर होते हैं तो इट मीन्स कि आपको इंद्रधनुष दिखाई देगा। बात आपको समझ में आ गई, इंद्रधनुष अब बनता हुआ दिखाई देगा। जो पहला स्टेप पर जो काम हुआ है ना, अगर आप देखना चाहें, याद करना चाहें तो आप बता सकते हैं कि पहला क्या हुआ। तो पहला मैंने लिखा है रिफ्रैक्शन हुआ, रिफ्रैक्शन है ना। रिफ्रैक्शन का मतलब लाइट का मुड़ जाना है ना। तो लाइट यहाँ पर मुड़ी, पहले जगह पे मुड़ी यहाँ पर, और कहाँ से कहाँ गई, तो एयर से वाटर में गई लाइट, तो इसकी स्पीड क्या हो गई, कम हो गई, तो ये मुड़ गई, ठीक है। तो पहला स्टेप ये हुआ। दूसरा क्या हुआ, मैंने लिखा है टी आई आर है ना, total internal refraction, sorry reflection, total internal reflection मतलब अंदर से अंदर ही इसको रिफ्लेक्ट कर दिया गया, ठीक है। मतलब यहाँ से टकरा करके इसको वापस भेज दिया गया, इसको बोलते हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और ये कहाँ से हुआ, ये पानी का पानी में ही हो रहा है, देखो अंदर ही पानी है और यहीं से लाइट आई पानी में और पानी में ही वापस भेजा गया, तो वाटर टू वाटर हुआ है। और थर्ड क्या हुआ, वापस से रिफ्रैक्शन हुआ है। अब यहाँ से वापस लाइट को भेज दिया गया है बाहर की तरफ, तो वाटर अब अब लाइट कहाँ जा रही है, वाटर से एयर में जा रही है, तो स्पीड अब क्या होगी, कम से स्पीड ज़्यादा की तरफ आएगी, ठीक है। और इसको भी हम क्या बोलेंगे, रिफ्रैक्शन। तो यहाँ रिफ्रैक्शन हुआ, यहाँ रिफ्रैक्शन हुआ, और यहाँ पर क्या हुआ, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और इन तीन प्रोसेस के बाद जो बना है वो है क्या, rainbow, है ना। एक बार मैं जरा कैमरा चेक कर लूँ। इन तीन प्रोसेस के बाद जो बना वो क्या था, वो है rainbow. देखो अब यहाँ से टकरा करके आपको पता है कि जो ये लाइट आ रही है, है ना, सनलाइट से यहाँ से जो लाइट आ रही है बच्चों, इस लाइट में कितने कलर हैं, बोलिए बोलिए कितने कलर हैं बच्चों, आपने कई बार पढ़ लिया, कितने कलर हैं इसमें, सेवन कलर, बिल्कुल सही। यहाँ पर सात रंग हैं। तो मैंने यहाँ पर आपको कितने रंग दिखाए, दो रंग दिखा करके मैं आपको समझा रही हूँ। पहला मैंने ले लिया है रेड, और दूसरा आप लोग ये समझो कि पहला देखो मैंने, मैं ना दो आपको कलर लेकर के चल रही हूँ। एक तो मैंने ये वाला कलर इस्तेमाल किया है और दूसरा वाला मैंने ये कलर इस्तेमाल किया है वॉयलेट, ठीक है। तो दूसरा मैंने ये कलर इस्तेमाल किया, मैंने दो ही कलर इस्तेमाल किया। तो इन दो कलर के अलावा भी तो बीच में पांच कलर हैं, वो पांचों कलर के साथ भी वही होगा जो इन दो के साथ हो रहा है। देखो पहला वाला यहाँ गया, यहाँ टकराया, यहाँ से बाहर निकला। दूसरा मैंने ले लिया है ये वाला एकदम नीचे वाला, तो ये भी देखो यहाँ से आया। अब यहाँ से ये टूट रहे हैं, ठीक है ना, अंदर आएंगे ना तो सातों अलग अलग हो जाएंगे। यहाँ पर ये सातों एक साथ हैं और एक साथ हैं तो ये कौन से कलर के हैं, ये यहाँ पर हैं व्हाइट कलर के। ये सब चीजें आपको आती हैं, ठीक है। यहाँ पर ये व्हाइट कलर के हैं, सातों एक स्पीड से आ रहे थे, लेकिन यहाँ पर आकर के सातों की स्पीड अलग-अलग हो जाती है, तो सातों यहाँ से क्या हो जाएंगे, टूट जाएंगे, है ना। और यहाँ पर सातों अलग-अलग हो गए, सात रंग यहाँ पर अलग हो गए, सात रंग अलग हो जाते हैं। और ये पहला वाला रंग है, है ना, रेड वाला, रेड वाले कलर के साथ जो हुआ वैसे ही होता है लास्ट वाले कलर, यानी कि वॉयलेट के साथ भी वही होगा और वैसा ही होगा बाकी सबके साथ, indigo, blue, green, yellow, orange के साथ भी वैसे ही होगा। तो यहाँ पर जो बीच वाला है, यहाँ पर पांच कलर और भी हैं, ठीक है। तो पांच कलर ये और ये दो मिलाकर के कितने हो गए, सात रंग। सातों रंग के साथ ऐसा ही होगा और फिर यहाँ से सातों रंग बाहर निकलेंगे। अब जब सातों रंग बाहर निकलेंगे तो जरा इन रंग का निकलने का आप एंगल देखो, तो इसमें 43 डिग्री का एंगल बनाएगा। मतलब आप जब देख रहे हैं ना तो आपकी आंखों पर जब वो लाइट आ रही है तो आपकी आंखों पर आने वाली लाइट 43 डिग्री के एंगल से रेड कलर आपकी आंखों पर आकर के गिरेगी, ठीक है। रेड कलर आपकी आंखों पर आई है 43 डिग्री के एंगल से, और जो वायलेट कलर है ये आपकी आंखों पर आएगी 41 डिग्री का एंगल बनाते हुए। क्या ये एंगल फिक्स है? बिल्कुल फिक्स है, ठीक है। तो इतना ही एंगल बनाते हुए ये आपकी आंखों पर आती है।
और जब ये आपकी आंखों पर, अगर ये फिक्स है कि ऐसा हुआ है तभी rainbow बना है, तो ऐसा होगा और तभी rainbow बनेगा, तो ये एंगल भी फिक्स होगा, अदरवाइज rainbow बनेगा ही नहीं, दिखाई नहीं देगा। भले बारिश हुआ, बारिश के बाद पानी की बूंदें भी एटमॉस्फेयर में है, बारिश के बाद सन भी उगा, ठीक है ना, सन अपीयर हुए, सनलाइट भी आया, फिर भी rainbow नहीं बना। rainbow न बना तो आप देख ही रहे हैं कि हो सकता है ऐसा हो गया हो, यहाँ से निकल गया, हो सकता हो उधर चला गया हो, लाइट नहीं बना rainbow. लेकिन जब rainbow बना तो कुछ ऐसा ही है, तीन स्टेप्स हुए होंगे तभी rainbow बना है, और तीन स्टेप्स अगर होकर के rainbow बनता है तो एंगल भी यही रहता है। ओके, अब देखो आपकी आंखों पर 43 डिग्री के एंगल पर, बड़े एंगल पर क्या आ रहा है। अब ये रही आपकी आंखें, ठीक है ना, मैं यहाँ से देख रही हूँ, मान लो कि मैं यहाँ बैठी हूँ और यहाँ से मैं देख रही हूँ rainbow को। ओके, तो मेरी आंखों पर रेड कलर आएगा 43 डिग्री के एंगल पर, ठीक है, और मेरी आंखों पर वॉयलेट कलर आएगा 41 डिग्री के एंगल पर, और बाकी जो बीच में जो पांच कलर हैं वो इन दोनों एंगल के बीच के एंगल से पांचों, अ, कलर आएंगे। तो मुझे कुल मिलाकर के देखिए टोटल सात कलर हो गए, सात रंग मुझे अलग-अलग एंगल पर दिखाई देंगे, ठीक है, और कुछ ऐसा बनेगा, ये देखो ऐसे ही आ रहे हैं ना, तो ये हमारा ब्रेन इसको इस तरीके से सातों रंग को कुछ इस तरीके से दिखाएगा, ठीक है। तो सातों रंग अलग-अलग एंगल बना करके हमारी आंखों पे आ रहे हैं, इस वजह से हमको ऐसा दिखाई देता है। और ये क्या बन गया बच्चों, ये जो तैयार हुआ यही है rainbow, है ना। rainbow यानी कि इंद्रधनुष। देखो ये इसका शेप क्या है, धनुष के आकार का बनेगा, ठीक है, क्योंकि अलग-अलग एंगल पे आ रहा है ना, इसलिए ये कर्व शेप ले लेता है। और यहाँ पर ये बना क्या, इंद्रधनुष। इंद्रधनुष में देखो पहला कलर रेड होगा, दूसरा ऑरेंज होगा, तीसरा येलो, चौथा ग्रीन, उसके बाद ब्लू, इंडिगो, और सबसे लास्ट कलर जो होगा वो होगा वॉयलेट। तो हमको सात रंग दिखाई देंगे। अब कभी भी आपको अगर इंद्रधनुष एटमॉस्फेयर में दिखाई दे तो एक बार उसकी कलर्स को जरूर फोकस करना है ना कि सबसे ऊपर ऊपर आपको कौन सा कलर दिखाई दे रहा है, ठीक है। और ये जो इंद्रधनुष बनाना, इस इंद्रधनुष की इंटेंसिटी ज़्यादा होता है, मतलब चटकीला होता है, साफ साफ दिखाई दे जाता है, ठीक है। आसमान में बनाना एकदम साफ क्लियर आपको दिखाई देगा, कलर भी आपको एकदम क्लियर उसमें समझ में आ जाएंगे, अच्छा अच्छा ये वाले कलर है, ठीक है, क्योंकि इसकी इंटेंसिटी ज़्यादा होती है, तीव्रता ज़्यादा होती है, ठीक है। अब देखो इस तरीके से ये हम देख रहे हैं कि चीकू को यहाँ पर rainbow दिखाई दिया और खुश हो गया ये। हमने पूछा क्या दिखाई दिया बेटा तुम्हारे को, तो ये कह रहा है मुझे rainbow दिखाई दिया, लेकिन कौन सा rainbow दिखाई दिया, तो इसने बताया कि मुझे primary rainbow दिखाई दिया, ठीक है। primary rainbow जो होता है ना, ये rainbow बना, इसको हम बोलते हैं primary rainbow. जो इंद्रधनुष आपको दिखाई देता है साफ साफ, वो होता है प्राइमरी, primary rainbow. जनरली यही rainbow बनता है, या कभी-कभी ना इसके साथ साथ एक दूसरा rainbow भी बन जाता है जो जस्ट इसके ऊपर होता है, ठीक है। अब उसका मेथड यहाँ पर आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी rainbow. वो बहुत ही ना डीम कलर का होता है, मतलब इतना लाइट, बहुत ध्यान से देखने पर आपको इस rainbow के ऊपर एक और rainbow दिखाई देगा और वो rainbow इसका जस्ट अपोजिट होता है। जिस जैसे इसमें ऊपर ऊपर क्या है रेड कलर और सबसे लास्ट में क्या है वॉयलेट कलर, उस वाले rainbow में सबसे ऊपर वॉयलेट होगा और सबसे नीचे रेड कलर होगा। वो इस rainbow के जस्ट ऊपर यहीं पर ऐसे इस तरीके का दिखाई देगा, उसको हम बोलते हैं सेकेंडरी rainbow. और दो दो rainbow आपको दिखाई देंगे, ठीक है। तो ये वाला जो rainbow बनता है ना उसमें इसका एक और मेथड इसके अंदर होता है, मतलब T I R T I R इसमें दो बार होता है, ओके, वो पढ़ने की जरूरत नहीं है। और वो जो rainbow बनता है ना वो बहुत ही लाइट होता है, एकदम धुंध हल्का हल्का सा होता है, मतलब आपको बहुत गौर करने के बाद दिखाई देगा कि अच्छा primary rainbow के बाद सेकेंडरी rainbow भी बना हुआ है, है ना, गौर करने पर दिखाई देता है। तो सेकेंडरी rainbow के कलर, अ, primary rainbow के बिल्कुल उल्टा होंगे, ठीक है। इसमें रेड ऊपर वॉयलेट नीचे, उसमें वॉयलेट ऊपर रेड नीचे होगा। ओके बच्चों, तो ये हमने पूरा स्टडी कर लिया इंद्रधनुष के बारे में। कोई क्वेश्चन, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कुछ भी हो आपके मन में, जो बात आपको समझ में ना आई हो तो आप जरूर पूछ लेना। बस इतनी सी ही कहानी होती है rainbow की, ठीक है। सिर्फ पानी की बूंद, जो ये एक पानी का बूंद कर रहा है ना, वैसे ही बहुत सारे करोड़ों पानी की बूंद एटमॉस्फेयर में होंगे जो यही काम अंजाम देंगे। इस पर भी लाइट यहाँ से आएगी, यहाँ से मुड़ेगी, यहाँ टकराएगी, यहाँ से यहाँ टकराएगी, यहाँ से बाहर निकल जाएगी, ठीक है। बस ये तीन स्टेप होगा, पहला रिफ्रैक्शन, फिर यहाँ पर टी आई आर, फिर रिफ्रैक्शन बाहर निकल गई, फिर दूसरा फिर आया ये, है ना, सारे कलर के साथ वही होगा, सातों कलर के साथ वही होगा। ये पहले यहाँ पर व्हाइट कलर है, लेकिन अंदर प्रवेश करते ही व्हाइट कलर अपने सात रंगों में टूट जाएगा और सातों रंग अलग यहाँ से यहाँ टकराएंगे, यहाँ से यहाँ टकराएंगे, यहाँ से बाहर आ जाएंगे। सारी वाटर ड्रॉपलेट्स, यहाँ पर जितनी वाटर ड्रॉपलेट्स है ना, वो सारे सनलाइट के कलर को यही इसी तरीके का, आ, काम करेंगे। जरूरी नहीं कि सारे के सारे ही वाटर ड्रॉपलेट्स कर रहे हों, लेकिन मैक्सिमम वाटर ड्रॉपलेट्स में यही काम होगा और कुछ में नहीं भी होगा, नहीं हो रहा है, कुछ में इस तरीके से लाइट निकल जाएगा, लेकिन बहुत सारे में हो रहा है, इस वजह से rainbow बनता हुआ आपको दिखाई देगा, ठीक है। अभी भी अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन हो, कोई बात समझ में ना आई हो तो बच्चों जरूर पूछ लेना। वीडियो क्लास में जो हम ये पढ़ते हैं, ये चीज़ हम बहुत बेसिक स्तर पे पढ़ते हैं, मतलब आपको छोटे छोटे बच्चों को भी समझ में आ जाना चाहिए, है ना। क्लास थर्ड का बच्चा है, क्लास सेकंड का बच्चा है, फोर्थ का बच्चा है, तो उसको भी बात समझ में आना चाहिए कि अच्छा इंद्रधनुष कैसे बना, ओके। तो इसलिए यहाँ पर देखो दोनों ही चीज़ें लेकर मैं चलती हूँ कि बड़े बच्चों के लिए भी लाभदायक हो और छोटे बच्चों के लिए भी, इसलिए समझाती इसको ईजी वे में हूँ, लेकिन आपको टर्म भी बता देती हूँ कि बड़े बच्चे जो है ना वो इस टर्म को भी याद रखें, ठीक है। तो बच्चों आज का टॉपिक हमारा यहीं पर कंप्लीट होता है। एक बार मैं हट जा रही हूँ ताकि आपको ये पूरा बोर्ड का व्यू दिखाई दे, और इस तरीके से ये पूरा नोट्स आपको बना लेना है, ठीक है, ताकि आपको याद रहे। एक पूरा डायग्रामेटिक ही आपको यहाँ पर बताया गया है, मतलब केवल डायग्राम डायग्राम से ही सारी बातें समझाई गई हैं। और ये नोट्स आप खुद भी बना सकते हैं या अपने बड़ों की हेल्प लेकर के भी बना सकते हैं, लेकिन आप देखिए समझिए खुद से, ठीक है, समझना है आपको। तो बच्चों नेक्स्ट मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो क्लास के किसी नए नए दूसरे टॉपिक के साथ। तो अभी के लिए इतना ही, स्टडी करते रहिए। ओके बच्चों, हैव नाइस डे।